हर हर महादेव, जय शिव, जय भोले बाबा। तो दोस्तों अभी हम हैं देवघर बाबा मंदिर में और ये है हमारा पूरब दरवाज़ा। तो चलिए अंदर प्रवेश करते हैं और आज जो है सोमवारी है और last somwari है Sawan का। तो देखते हैं कैसा भीड़ है अंदर। तो चलिए और कितनी लंबी लाइन वो सारी चीज़ देखने को मिलेगा। तो पूरब दरवाज़े से हम लोग एंट्री कर चुके हैं और आगे चलते हैं, दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी भीड़ दिख रहा है। तो एक चीज़ बता दें कि अभी ये जो लाइन लगा हुआ है ना, ये हमारा मैया पार्वती के लिए लाइन लगा हुआ है और काफ़ी लंबी लाइन लगा हुआ है इसमें भी। तो पूरा ये देख सकते हैं इस तरह का घूम करके और भी अंदर आपको पूरा घुमाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आइएगा और इधर से ही आप क्या कर सकते हैं, मैया पार्वती के मंदिर जा सकते हैं ऐसे दर्शन करने के लिए। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे भी काफ़ी भीड़ है, बहुत मतलब बोल सकते हैं तादाद में इस बार कवरिया आए हुए हैं, लेकिन पिछले सोमवारी की तुलना में बहुत कम है, ठीक है, क्योंकि उतनी ज़्यादा लंबी लाइन भी हमको देखने को नहीं मिला है। आ, बोल सकते हैं जो काफ़ी लंबी लाइन लगा हुआ वैसे नहीं। तो ये, ये देख सकते हैं मंदिर का ये प्रांगण है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं किस प्रकार से अभी भोले बाबा का मंदिर। ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है गर्भगृह में जाने के लिए यहाँ पे सब कोई लाइन लगे हुए हैं। यहाँ पे भी प्रशासन है, तो उतना ज़्यादा आपको भीड़ देखने को नहीं मिल रहा है, एक नॉर्मल भीड़ है। और मैं बता दूं, देख सकते हैं ये देखिए अभी जो है ना यहाँ पे स्टॉप करके यहाँ पे जो कारपेट था वो मतलब कि घिस गया था तो उसको बदल रहा था। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगा हुआ। ये देख सकते हैं ये वाला देखिए काफ़ी ज़्यादा अगर भीड़ रहता तो ये जाम रहता है, तो यहाँ पे उतना ज़्यादा भीड़ नहीं है तो इसलिए ज़्यादा जाम देखने, देखने को नहीं मिल रहा है, एक नॉर्मल सा मतलब भीड़ है। और देखिए ये वाला जो है मैया पार्वती का था, ये भी काफ़ी ज़्यादा लंबी लाइन लग जाता है जब काफ़ी भीड़ रहता था। तो अभी देखिए सोमवारी का समय है तो उतना ज़्यादा भीड़ देखने को नहीं मिल रहा है। तो अभी हम फिर पहुंच चुके हैं यहाँ पे, देख सकते हैं ये आरगा है, आ, जो अंदर नहीं जा पा रहे हैं तो ये देखिए यहाँ पे आरगा में ही जल चढ़ा रहे हैं, देख सकते हैं बहुत यहाँ पे भी बाहरी, बाहरी अर्घा है, बाहरी अर्घा में भी काफ़ी भीड़ है, देख सकते हैं बाहरी अर्घा में सब कोई जल डाल के जा रहे हैं, देख सकते हैं। जिस काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने की वजह से बहुत सारे नहीं अंदर प्रवेश कर पाते हैं, तो हिम्मत नहीं होती उतना देर लाइन में लगने का, तो ऐसे ही यहाँ पे जल चढ़ा देते हैं और निकल जाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जल चढ़ाइए और यहाँ पे निकल जाइए, ये सीधा जो है बाबा आ, मंदिर में चढ़ जाएगा। तो देख सकते हैं सब कोई इस अर्घा में डाल के जा रहे हैं, देख सकते हैं। वो ये भी अच्छा है कि थोड़ी सी मतलब कि कवरिया जो है जो भी है नहीं चढ़ पाते तो कम से कम बाबा को चढ़ा देते हैं, बाहर से ही है। वैसे भी अगर आपको दर्शन करने के लिए आना पड़ेगा तो Sawan के बाद ही आप आइए। तो देख सकते हैं ये हमारा निकासी द्वार है, यहाँ से निकासी करके सब कोई जा रहे हैं दर्शन करके भीड़ से। और एक बात चीज़ है कि आपको भले दर्शन ना हो लेकिन गर्भगृह में प्रवेश कर जाते हैं ना तो एक आपको लगता है कि हाँ आए हैं। यहाँ पे हम अगर आपको देखें इस लेडी पे देखें अर्घा के द्वारा ही जलार्पण हो रहा है, वहाँ पे अंदर में किसी तरह का जो भीड़ भाड़ नहीं है। तो आज के लिए इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, Har Har Mahadev.